फाइब सेकेंड, टू सेकेंड, रेडी बिज्ञान वा प्रदोगी को गाउं गाउं तक पहुँचाने और प्रतेक जनमानस को लाभानवित करने में आसाधारण प्राकरम की आवस्चक्ता नहीं है और ना ही यह असंभौकार है ग्रामीर जनता को उनकी भासा में प्रदोगी की जानकारी कराने से जहां एक और प्रदोगी की लोक प्रियता बढ़ेगी वहीं दूसरी और जनमानस का जीवन इस्तार उन्नत होगा आवस्चक्ता इस बात की है की प्रतेक प्रतिभा को नियोजित किया जा सके बिज्ञान की प्रगतितो चंद्रमावा सुक्र ग्रह तक को छूने लगी किन्तु ग्रामों में उसकी जानकारी सुन्ने के बराबर है प्रदोगी को ग्राह बनाने वा गाउं गाउं तक पहुँचाने में हिंदी भासा का एक विशेश योगदान संभव है लगभग पचास प्रतिसत भारतिय किसी ना किसी रूप में हिंदी से जुड़े है अपनी सामर्थ और कार की विशालता का मद्दवर्ती संतुलन जितने अच्छे ढंग से हिंदी भासा में बैठ सकता है उतना सायद और किसी भासा में नहीं बिज्ञान वा प्रवद्दोग की के हर विशे को हिंदी में अनेक तरकों तथ्यों प्रमारों और उदाहरणों के साथ प्रस्तुत करने की छमता है आजकल इंजीनियरी वा उच्छ सिच्छा राष्ट भासा हिंदी में दी जाने लगी है ताकि विद्यारती का मानसिक विकास सुगमता से हो सके और वह विज्ञान वह प्रवद्दोग की का अनुसरण कर सके भारत वर्स में जन संख्या का विस्पूर्ट बरसाती बनस्पतियों के विस्तार की भाती हो रहा है फलसरोप नागरिकों को रहने के लिए धर्ती की कमी अनुबव होने लगी है देहातों में रहने वाले अधिकांस लोग अपनी आजीविका उपारजन के साधनों यों प्रवद्दोग की का लाव ना मिल पाने के काराड सहरों की ओर पलायन करने लगे हैं दूसरी ओर सहरों की बढ़ती आबादी वहां के निवासियों के लिए बिविन संकट उठपन करती जा रही है ग्रामीर छेत्रों में विग्यानवा प्रवद्दोग की का महत्तों अभी तक ठीक तरा से नहीं समझा जा रहा है एक सब समुदाय में विग्यानवा प्रवद्दोग की को ग्राम ग्राम तक पहुंचाने की छमता होना अनिवार है चुकि समूची सबता का विकास विज्ञान वा प्रवदोग की पर निर्भर है विज्ञान परकृत की आविज्यात रहस्यों का अनुसंधान करने और प्रगत के साधन जुटाने में लगे हैं प्रवदोग की ही बैज्यानिक प्रणाली की वहत इस्थती है जो आगे बढ़ने और महानता को उजागर करने का मार्ग सुझाती है दिन चर्या को नियोजित कर सुखमे जीवन ब्यतीत करने की कला सिखाती है वह सर्वों पर कलाकृती सभी जनमानस को उपलब्द होनी स्वास्थ मनुस्य की प्रबल संपदा है दुर्भाग्य पूर्ड ही कहना चाहिए कि गाओं में इस ओर बिसेज्द्यान नहीं दिया जाता वहां स्वास्थ जीवन जीने की सतर्कता काम पालन करने की कला सिखाई जानी चाहिए जिससे मिमारी के पनपनेवा आकाल मृत्य की संभावना से बचा जा सके स्वास्थ सुरच्छा है तो ब्यायाम खेल कोद वा मनोरंजन की जानकारी देना अनिवार है आधुनिक समय में परदोसार नसेबाजी ब्यभीचार आधिकी समस्याएं बिबिन बिमारियों को जन्म दे रही हैं बाल बिबावा बहु परजनन ना गातक हो रहा है स्वास्त रच्छक परवित्यों के समवर्धान वा उन्नत प्रदोकी के समावेश से बिमारियों से आत्मरच्छा भी संभव है ग्रामों में बढ़ती हुई जनसंख्यायों घरों में प्राया सवचाले ना होने के कारार गंदगी इसे भयंकर समस्या उत्प हो रही है उन्नत प्रदोकी से सुलब सवचाले का प्रयोग कर स्वच्छता प्रदान कराई जा सकती है और बिमारियों से भी बचा जा सकता है पसुपालन के लिए चारागाह लगबग समाप्त होते जा रहे हैं सुखा चारा पसुओं की छमता को घटाता है पसुओं को उचित आहार उनको होने वाले बिमारियों योम उनके उपचारों की जानकारी देना आवस्यक है पस्वों से श्रम दूद इत्याद उपलब्द होने से ब्यक्त की आमदनी बढ़ती है यह उत्पादन से किसी प्रकार कम मूलिवान नहीं है इसी प्रकार मुर्गी पालन वा मचली पालन की उन्नत प्रदोग की का उप्योग भी भरपूर किया जा सकता है उन्नत प्रदोग की से मिट्टी की उपजाओ सक्ती का ग्यान उचित फसल का चयान उचित किस्म की बीच की उपलब्धी पौधों में लगने वाली बिमारियों स बचावकार उन्नत फसाल और उचित मूल उपलब्द होते हैं इधन की समस्या दिन प्रद्दिन विकट होती जा रही है पारंपरिक उर्जा स्रोत सिगरता से च्छे होते जा रही है और पर्या वरण की जटिल समस्या बढ़ती जा रही है प्राया ग्रामीर छेत्रों में उर्जा खाना पकाने रोसनी करने सिंचाई खेती बाड़ी या तायात वालगू उद्योगों के लिए परियुक्त होती है बैकल्पिक उर्जा स्रोतों की खोज यो मुसके अनुरूप उद्योगों का विकास आधुनिक समय की मांग है गाउं के लिए गोबर गैस प्लांट सैंत्र आधुनिक प्रदोकी की देन है जापान में मनुसके मलकों सडाकार खेती में खाद की तरह प्रियोग में लाया जाता है उसे सोना खाद कहते हैं इससे दो लाब होते हैं एक तो पस्वों के गोबर की कमी पूरी हो जाती है और दूसरे पैदावार भी अधिक मिलती है मैं माननी मंत्री जी से निवेदन करूंगा की वह बताएं की परियोजनाओं की समय पर ना पूरा होने के कारण से राजकोस को कितना नुकसान उठाना पड़ता है मैं अभी कहूंगा की परियोजनाओं का काम समय पर सुरू ना होने का कारण मात्र वहां अनाधकृत जुग्गी जो पड़िया हैं ना की सरकार या निड़े कर लेने में समर्थ है कि क्या उनका पुनर्वास किया जाए या उन्हें अन्यत्र भेजा जाए या इस संबंद में कुछ और किया जाए इन गंदी बस्तियों के काराण सभी तरह की बीमारियां हो रही हैं डेंगू फैलने के बावजूद हमने कुछ नहीं सीखा है फ्लेग फैलने के बावजूद भी हमने कुछ नहीं सीखा यही बात दुरभाग से कुछ उन भारती बैग्यानिकों के बारे में भी सही है जो बिदेसों में परसिचित हुए हैं या जो पश्चमी करंथों और सिध्धांगतों से अपने विचार उधार लेते हैं लेकिन बैग्यानिक केवल अपने सहकर्मियों के समुदाय का सदत से ही नहीं होता वह नागरिक भी होता है और देश के भविश से उसे भी लेना देना होता है अगर अपने लिए नहीं तो अपने बच्चों के लिए वह अपने आसपास के लोगों और बिश्च के प्रति अ नियुनतम बुनियादी आवस्यक्ताएं उपलब्द कराना और वर्तमान योजना के अंत्ताक आत्मिरभरता प्राप्त करना एक दूसरे से जुड़ी हुई बाते हैं जिनके लिए हम बचन बद्ध हैं